जाइलोकेन 2% जेली यानि की लिगनोकेन की वज़े से एक बहुती इंपोर्टन्ट एक साइड एफेक्ट होता है वो है Welcome to ThinkPill, मैं हूँ Dr. Rupal और MedKYC के नए एपिसोड में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए friends आप बात करते हैं Zाइलोकेन 2% जेली के बारे में इसके अंदर जो में इंग्रेडियन्ट है वो लिडोकेन या लिगनोकेन 2% किसी भी तरह के मेडिकल क्रोसीजर्ज करने हो किसी भी तरह के स्किन के प्रोसीजर्ज करने हो जैसे वॉट को अगर निकालना हो या कोई भी सकिन की opi-di surgery करनी हो minor surgery करनी हो तो local anesthesia के लिए xilokin jelly का इस्तमाल किया जाता है कभी-कभी इसको arrhythmia में भी इस्तमाल किया जाता है xilokin gel ये piles में यानि की hemorrhoids की treatment में भी इस्तमाल किया जाता है हाला कि इससे कोई treatment नहीं होता है लेकिन files में जो बहुत ज्यादा कुझली होती है या फिर बहुत ज्यादा दर्ध होता है तो वो दर्ध से छुटकारा पाने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है तो चली अब एक नजर डालते है जाइलोकेन 2% जेली के side effects पर सबसे पहला और सबसे important side effect जो जाइलोकेन जेली का हो सकता है वो है allergic reaction आपको इसकी वज़े से allergy हो सकती है allergic rash आ सकते है एक severe allergic reaction जिसको हम anaphylactic shock कहते है वो भी इससे हो सकता है जाइलोकेन जेली की use की वज़े से कभी-कभी infection की तरह भी मैसूस होता है जैसे की fever जैसा मैसूस हो सकता है कप-कपी सी लग सकती है थोड़ा सा body pain हो सकता है जाइलोकेन 2% जेली को लंबे समय तक यूस किया जाए तो body में acidosis कहते है जिसमें blood में acid का level बढ़ जाता है ऐसी condition में कई बार patient को confusion हो जाता है fast breathing हो जाता है एकदम fast heartbeat हो जाती है ऐसी heartbeat हम लोग arrhythmia बोलते है जाइलोकेन 2% जेली यानि की lignocaine की वज़े से एक बहुत ही important side effect होता है वो है meth hemoglobinemia meth hemoglobinemia के condition में ऐसा होता है कि bluish gray color हो जाता है skin का खास करके lips का अपने नाखून का और चमड़ी का इसके साथ साथ meth hemoglobinemia में heart beat भी abnormal हो जाती है कभी-कभी आकड़ी या fit आने लगते है patient बेहोशी से चक्कर आके गिर जाता है बहुत ही severe सरदर्द होता है तो यह एक बहुत ही rare लेकिन बहुत ही deadly side effect है इसकी वज़ज़ से जान भी जा सकती है lignokin या xilokin 2% jelly की इस्तमाल से कुछ patients में बहुत ज्यादा numbness और tingling numbness हो सकता है जिस area पर इसको लगाया जाए वो काफी लंबे समय तक सुन पड़ सकती है और थोड़ा सा dangerous हो सकता है अगर यह jelly गलती से आपकी आँखों में चली जाए तो आपके eyesight में यानि कि आपके नजर में problem हो सकता है कभी-कभी आपको दिखाई देना भी बंद हो सकता है तो यह सब बहुत ही सीरियस साइड इफेक्स है इसका और एक rare side effect है वो है tinnitus इसकी वज़़से कभी-कभी कानों में CT जैसी सुनाई देती है जिसको हम लोग tinnitus केते हैं वो भी हो सकता है कुछ rare cases में जाइलोकेन 2% जैली की वज़़से चेस्ट पेड हो सकता है स्लो हार्टबीट हो सकती है और हाथ पाव कापने की बिमारी हो सकती है जाइलोकेन 2% जैली को प्रेगनसी में इस्तमाल वैसे तो नहीं करना चाहिए लेकिन डॉक्टर के सूपर विज़न में कुछ छोटे से माइनर प्रोसीजर के लिए ये डेफिनेटली लोकल एनस्टीशिया के लिए यूज किया जा सकता है क्योंकि जैसे आप सभी जानते हो जाइलोकेन 2% जैली को बच्चों में इस्तमाल बिलकुल नहीं करना चाहिए खास करके बच्चे जो 12 साल से कम उम्र के हो उनमें जाइलोकेन 2% जैली को बिलकुल यूज नहीं करना चाहिए जाइलोकेन 2% जली को एपिनेफरीन नाम की दवाई के साथ कभी इस्तमाल नहीं करना चाहिए उसके साथ सिवियर रियाक्शन हो सकता है दूसरी एक दवाई की कैटेगरी होती है जो जिसको हम कहते हैं मोनो अमाइन ओक्सिडेस इन्हिबिटर्स ये मेडिसिन अकसर डिप्रेशन की ट्रीटमेंट में यूज की जाती है तो इसके अलावा फीनो थाइजीन नाम की जो दवाई होती है जो स्किजोफरेनिया की इसके साथ इस्तमाल नहीं करना चाहिए दूसरी एक कैटेगरी ऑफ पेशेंट्स है जिनको जी सिक्स पीडी डेफिशेंसी होती है तो फ्रेंस जी सिक्स पीडी डेफिशेंसी एक अनुवांचिक रोग है ये यूज करने से यानि की जाइलोकेन टू परसंट जली यूज कर चाहिए तो आखिर में ये कहना चाहूंगी कि किसी भी तरह की दवाई अगर आप इस्तमाल कर रहे हो तो प्लीज अपने डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए उसके बाद ही कोई भी दवाई का इस्तमाल कीजिए बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी मेडिसिन को यूज मत कीजि आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको इस वीडियो की बारे में कुछ प्रतिक्रिया या प्रश्न हो तो उसे कमेंट सेक्शन में लिख दीजे इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत बूलिए अगर आपको इस वीडियो से महत्वपुन जानकर ही मिली हो और आ forget to stay awesome, bye!